नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं unique medicine यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे जो ऐसे पेशेंट होते हैं जिनको पाइल्स या फिशर या फिस्टुला की प्रॉब्लम हो जाती है और ऐसे पेशेंट काफ़ी परेशान रहते हैं और ये ऐसी बीमारी है जो जल्दी ख़त्म होने का नाम नहीं लेती है, यानी जल्दी से ये क्योर नहीं होती है और इसका काफ़ी लंबा ट्रीटमेंट चलता है। कुछ पेशेंट को ऑपरेशन करवाना भी पड़ सकता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी बीमारी के बारे में जानेंगे। हम बात करेंगे आज की वीडियो में फिशर के बारे में। फिशर क्या होता है, किस तरह से इसकी दिक्कत आती है पेशेंट को, किस तरह की ये इसके जो है लक्षण होते हैं। तो इस वीडियो में ये सारी जानकारी आपके साथ मैं देने वाला हूँ, शेयर करने वाला हूँ। वीडियो में लगातार बने रहिए और आपसे रिक्वेस्ट है कि कभी भी खुद से मेडिकेशन मत कीजिए और साथ ही अगर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे के बटन को दबा दीजिए दोस्तों, जिससे क्या है कि आपको आने वाले टाइम में भी नई नई वीडियोस की जानकारी मिलती रहेगी और आप कुछ नया जानते रहेंगे। तो चलिए बात कर लेते हैं इस फिशर के बारे में। दोस्तों, फिशर एक ऐसी समस्या होती है, थोड़ा सा इसके बारे में पहले समझते हैं कि ये जब हमारे किसी भी पेशेंट के पेट में लगातार कब्ज बनी रहती है और उनको हार्ड स्टूल आता है, तो हार्ड स्टूल का मतलब उनको लैट्रिन बहुत सख्त आती है, टाइट आती है। तो उस समय क्या होता है, जब वो लैट्रिन करते हैं तो उनका जो गुदा मार्ग होता है, यानी रेक्टम जिसे कहते हैं, तो यहाँ से जो हार्ड स्टूल होता है ये निकल नहीं पाता है। तो ये नहीं निकल पाने की वजह से पेशेंट इसको जोर लगाते हैं और जोर लगाने के बाद इसको पास करते हैं। तो दोस्तों, जब ये हार्ड स्टूल फोर्स लगाने के साथ बाहर निकलता है तो इससे हमारे जो ये मल द्वार है, इसके साइड में जो वेन्स होती हैं, जो रेक्टम की नसें होती हैं, इन पर अत्यधिक दबाव पड़ने के कारण ये फूलने लगती हैं, यानी ये सूजने लगती हैं। और यहाँ पर साथ ही साथ इन पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ने की वजह से ये फैलने लगती हैं इस बाहर की तरफ, और यहाँ अंदर जो है चीरा सा लगने लगता है। तो ये चीरा जो है मांस में लगने लगता है, इसी को फिशर कहा जाता है। दोस्तों, ये चीरा लगने के साथ क्या होता है कि पेशेंट को लगातार कब्ज बनी रहती है और उसका हार्ड स्टूल जब यहाँ से पास होता है, पेशेंट जोर लगाता है और डेली रूटीन में ऐसा करने से ये जो चीरा होता है ये बढ़ने लगता है, यानी ये फिशर की समस्या बढ़ने लगती है, क्योंकि कॉन्स्टिपेशन पेशेंट को बना हुआ है, स्टूल हार्ड आता है, लेटरिन टाइट आती है और लेटरिन करने के लिए उसको जोर लगाना पड़ता है और जब जोर लगता है तो ये जो दीवार है, यानी रेक्टम के जो वेन्स हैं, दीवारें हैं, ये फैलने लगती हैं और यहाँ पर चीरा लगने लगता है। तो कंटिन्यू जब ऐसा होता रहता है तो ये जो चीरा है ये धीरे-धीरे बढ़ने लगता है और इसके अंदर मल वगैरह आने से और इसके अंदर गंदगी आने से पस पड़ने लगता है, यानी इसके अंदर मवाद पड़ जाता है। उस समय क्या होता है, फिर ये काफ़ी कष्टदायक हो जाता है और पेशेंट को काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। यहाँ पेशेंट को काफ़ी पेन होता है, यहाँ से ब्लीडिंग होती है, ब्लड निकलता है और फिर मरीज काफ़ी परेशान होने लगता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम इसी के क्योर के बारे में बात करेंगे। गाइस, यहाँ जो आप देख रहे हैं ये बैद्यनाथ का jatyadi tel, ये इस फिशर की प्रॉब्लम के लिए काफ़ी रामबाण मेडिसिन है। तो ये किस तरह से काम करती है, कैसे काम करती है, तो इसके बारे में जानते हैं, कैसे अप्लाई करना है। दोस्तों ये एक आयुर्वेदिक तेल होता है, यानी आयुर्वेदिक मेडिसिन से बना हुआ तेल है जो कि एक्सटर्नल यूज़ के लिए है, यानी इसका यूज़ सिरप या इंजेक्शन या ओरली इसका यूज़ नहीं करना है, इसका बाहरी यूज़ करना है। ये स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम जो होती है उनके ट्रीटमेंट के लिए यूज़ किया जाता है। जनरली अगर हम बात करें कॉमन जो इसके यूजेस हैं, जैसे कि घाव होना, खाज होना, खुजली होना, फोड़ा फुंसी हो जाता है, कहीं पर मकड़ी रगड़ जाती है बॉडी पर, चमड़ी छिलने लगती है या छिल जाती है किसी चीज़ से, या कट जाते हैं, जल जाते हैं, एक्जिमा वगैरह हो जाता है, बाहरी बवासीर और फिशर, इसके लिए ये मेडिसिन काफ़ी लाभदायक मेडिसिन होती है। दोस्तों बैद्यनाथ का जो ये jatyadi tel है वो बहुत अच्छा तेल है। दोस्तों इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो कि जख्म को सुखाने के लिए और उसको इन्फेक्शन से बचाने के लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव होती हैं, बहुत लाभदायक होती हैं। तो गाइज़ यहाँ करना ये होता है कि ऐसे जो पेशेंट होते हैं फिशर या पाइल्स के, उनके लिए इस jatyadi tel को यहाँ पर लगाना होता है, यानी ये फिशर वाली जगह पर लगना चाहिए। तो इसको लगाने का तरीका ये है कि अगर फिशर अंदर है, यानी अंदर की प्रॉब्लम है, तब आपको एक दो से तीन एम एल की सिरिंज को लेना है और इस सिरिंज को लेने के बाद में आपको इसके अंदर jatyadi tel को भर लेना है। दोस्तों jatyadi tel को भरने के बाद यहाँ निडल को हटाकर, यानी आपको ध्यान रखना है निडल हटा देना है। निडल हटाने के बाद इसमें प्रेशर मार के इस तेल को लगाना है, यानी इसकी फुहार से ये तेल आपका यहाँ अफेक्टेड एरिया पर लगना चाहिए। तो कंटिन्यू जब आप पंद्रह दिन महीना भर ऐसा करते हैं तब आपको ये jatyadi tel काफ़ी आराम करता है। ये इस फिशर को, यानी ये, ये जो फिशर है इसको जो है घाव को सुखाने का काम करता है, इसको हील करने का काम करता है और इसको सुखाकर इसको वापस पहले वाली कंडीशन में लाने का काम करता है, यानी इसको क्योर करने का काम करता है। दोस्तों जब भी आप इस मेडिसिन का यूज़ करते हैं तब आप इसको सुबह और शाम दो टाइम आप यूज़ कर सकते हैं। शाम को सोने के टाइम आपको ये ऑयल लगाना है, ऑयलिंग करनी है इसकी, और सुबह टॉयलेट वगैरह करने के बाद पेट साफ़ हो जाता है आपका, फिर उसके बाद में भी आपको अच्छी तरह से अपना जो एनस एरिया है इसको साफ़ कर लेना है और इसके बाद इसमें ऑयलिंग करनी है। तो सुबह और शाम दो बार में आपको ये तेल लगाना होता है। अगर किसी को हल्की फुल्की समस्या है तब वो एक बार भी लगा सकते हैं। और इसके साथ ही दोस्तों जैसा आपके डॉक्टर बताते हैं उस तरह से आपको लगाना होता है। दोस्तों यहाँ आपको कुछ सेफ्टी टिप्स, कुछ सावधानियाँ भी रखनी होती हैं। आपको ध्यान रखना होता है कि ये जो रेक्टम एरिया है इसको साफ़ रखना है, इसमें कोई इन्फेक्शन वगैरह ना फैले। और साथ ही साथ आपको खाने में तली भुनी, मसालेदार और बहुत ज़्यादा तली भुनी फास्ट फूड वगैरह ये सारी चीज़ें आपको नहीं खानी है। इससे क्या होता है, स्टूल हार्ड होता रहेगा और ये समस्या बनी रहेगी। तो दोस्तों स्टूल को सॉफ्ट करने के लिए आप अभयारिष्ट वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि जब आपका स्टूल सॉफ्ट हो जाएगा ये ईज़िली इवैक्यूएट हो जाएगा, यहाँ से रेक्टम पर किसी तरह का जो फोर्स है वो नहीं लगेगा, तो यहाँ पर इसका जो चीरा है, जो घाव है वो नहीं फैलेगा, तो ये ऑटोमेटिक हील होने लगेगा और आप धीरे-धीरे ठीक हो जाएंगे और आपको अच्छा फील होगा, आपको पेन वगैरह, इन्फ्लामेशन वगैरह नहीं होगा। ये इस jatyadi tel के काम करने का तरीका हो जाता है। ये घाव को हील करता है और यहाँ जो नसों पर, जो वेंस पर स्वेलिंग होती है, सूजन वगैरह होती है, उसको भी ख़त्म करता है, पेन को ख़त्म करता है। दोस्तों ये एक लुब्रिकेशन का काम भी करता है। एक तरह से जब आप इसको लगाते हैं ये काफ़ी चिकना होता है, तो जो मल आता है इवैक्यूएट होने के लिए, यानी जो मल आता है, जो टट्टी आती है, इसको लुब्रिकेटिंग कर देता है, इसको आसानी से निकलने में मदद भी करता है और जख्म को हील करने का काम करता है। दोस्तों साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है कि इस तरह की अगर समस्या है तो आप फिटकरी के पानी से इसकी सिकाई भी कर सकते हैं। आपको करना यह है कि एक टब लेना है और इस टब में आपको पानी भर के फिटकरी का पाउडर डाल देना है। तो आपको हल्का गुनगुना पानी भरना है और इस टब में 10 से 15 मिनट तक बैठना है। दिन में दो बार, एक बार आप ऐसा कर सकते हैं और आप ऐसा करके ये जो फिशर है इसकी सिकाई कर सकते हैं, तो इससे और जल्दी आप ठीक हो जाएंगे और आपको काफ़ी आराम मिलेगा। दोस्तों साथ ही साथ आपने पानी ज़्यादा पीना है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि दिन में 3 से 4-5 लीटर तक आपको कम से कम पानी पीना है और हो सकता है तो ज़्यादा पीने की कोशिश करनी है। दोस्तों आपको सावधानियां रखनी है, तो सावधानियां में आपको नॉन वेज फूड छोड़ना है, अल्कोहल का सेवन नहीं करना है, सिगरेट वगैरह नहीं पीना है, तेल तला भुना मसालेदार नहीं खाना है, तंबाकू गुटखा छोड़ देना है, जंक फूड का यूज़ नहीं करना है। दोस्तों जब ये सारी चीज़ें आप फॉलो करते हैं तो आपका जो फिशर है या जो पाइल्स है वो पूरी तरह से ठीक हो जाता है और आप ठीक हो जाते हैं। तो गाइज़ ये इस वीडियो में इस तेल के बारे में जानकारी थी। थोड़ा सा एमआरपी इसका समझ लेते हैं। दोस्तों इसका जो एमआरपी होता है वो 70 से 80 रुपये में आपको मिल जाता है। तो जब भी आप ख़रीदते हैं तो इस तरह से इसका एमआरपी।
और इसकी एक्सपायरी डेट वगैरह चेक कर लिया करें ताकि आप सही दवाई ला सकें, आपको किसी तरह का नुकसान उठाना ना पड़े। तो दोस्तों ये थी आज की इस वीडियो में इस jatyadi tel के बारे में जानकारी। मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों जानकारी पसंद आई होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें ताकि आपके अपने साथी दोस्तों के काम भी ये जानकारी आ सके और उनको भी फ़ायदा हो सके। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को दबा दें ताकि आपको आने वाली नई नई वीडियोस मिलती रहें और आप नई नई जानकारी से अपडेट रहें। दोस्तों आज के लिए इतना ही है, मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक सेफ रहिए, अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching this video. Good bye, जय हिंद।